Hello everyone, welcome back to my channel Shuchita Classes में आप सभी का स्वागत है। हमारा आज का वीडियो का टॉपिक है कि हमारे पास नंबर्स दिए हैं कुछ, उनकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। यहाँ पर क्या है कि ब्रैकेट है, ब्रैकेट में माइनस थ्री है, minus three to the power of four, four इसकी पावर है, तो इसकी हमें क्या करना है, वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो चलिए देखते हैं कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये एज इट इज़ लिख लेंगे, ठीक। फिर हमने क्या किया, यहाँ पर इज इक्वल का साइन लगाया, और ये जब हमारे पास कोई नंबर होता है और ब्रैकेट है और उसके बाद ये इसकी पावर फोर लगी है, तो इट मीन्स कि ये जो ब्रैकेट में जो भी नंबर है, जिस भी साइन के साथ है, उसको उतने ही टाइम्स यानी कि फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करना है आपस में, ठीक है। तो हम इसे क्या करेंगे, minus three into minus three into minus three into minus three, four times, ठीक है, क्योंकि पावर फोर लगी है यहाँ पर, ठीक है। अब हम ये जानते हैं कि जब हम माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, प्लस हो जाता है। माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई किया तो क्या हो गया, प्लस थ्री थ्री ज़ा नाइन हो गया। यहाँ पर ये प्लस लिखते नहीं है, लेकिन ये हम आपको समझाने के लिए यहाँ पर लिख रहे हैं, ठीक है। फिर मल्टीप्लाई का साइन, फिर हम इसे सॉल्व कर देते हैं इस पार्ट को। यहाँ minus three minus three plus क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस थ्री माइनस थ्री आपस में मल्टीप्लाई होकर के माइनस नहीं सॉरी प्लस नाइन, ठीक है। अब क्या करेंगे कि nine plus nine plus nine आपस में मल्टीप्लाई होकर के क्या हो जाएंगे, प्लस एट्टी वन। यहाँ पर ये प्लस साइन ये प्लस साइन नहीं लिखा जाएगा, लेकिन यहाँ पर ये मैंने आपको एक्सप्लेन करने के लिए लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एट्टी वन, नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन हो गया, ठीक है। आई होप समझ में आया होगा। चलिए दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पर क्या है, मेरे पास एक नंबर है टू अपॉइंट फाइव ब्रैकेट, फिर ये इसके पावर फाइव, यानी कि हमें इसे सॉल्व करने में क्या करना है कि two upon five into two upon five into two upon five कितने टाइम्स लिखेंगे, फाइव टाइम्स, क्योंकि यहाँ पावर क्या है, फाइव है, टू अपॉन फाइव, ठीक है। अब इसे कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पर एज we know कि two into two is equal to four four into two is equal to eight eight into two is equal to sixteen sixteen into two is equal to thirty two. ये हो गया थर्टी टू। अब यहाँ पर नीचे क्या हो गया? फाइव फाइव ज़ा twenty five twenty five into five is equal to one twenty five. अब ये बड़ी वैल्यू हो गई है तो अब हम इसको क्या करेंगे? वन ट्वेंटी फाइव को मतलब one hundred and twenty five को हम क्या करेंगे? यहाँ पर रफ में फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव फाइव टू ज़ा टेन, ट्वेल्व हो गया, वन हो गया, अब फाइव वन ज़ा फाइव, सिक्स हो गया। ठीक है? तो यहाँ देखिए, यहाँ तक में क्या हुआ था? Twenty five twenty five into five, one twenty five, one twenty five into five is equal to six twenty five. अभी भी क्या है, एक बार और फाइव से मल्टीप्लाई करना बचा हुआ है यहाँ पर। तो इसको अगेन हम क्या करेंगे कि फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है? तो यहाँ पे क्या होगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, ट्वेल्व हो गया, वन आया और फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, थर्टी में वन ऐड हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, थर्टी वन। ठीक है, three thousand one hundred and twenty five, यहाँ पे क्या आ जाएगा, three thousand one hundred and twenty five. यही इसका सिंप्लीफिकेशन हो गया, ये इसका आंसर आ गया। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करिए। Thank you so much.